आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमारा आज का क्वेश्चन है electron drift speed is estimated to be order of millimetre per second, यानी कि जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होती है ये order of millimetre per second, यानी कि बहुत स्लो है ये स्पीड, ठीक है। Yet large current of the order of few amperes can be set up in the wire. इतने बड़े बड़े एम्पियर्स, मतलब फ्यू ऑर्डर्स ऑफ एम्पियर्स जितने बड़े बड़े करंट हमें कैसे सेटअप कर सकते हैं हम लोग इतनी जल्दी, इसको हमें बताना है। देखो बेसिकली होता क्या है, मान लेते हैं कि हमारे पास एक सर्किट है, ठीक है, और इस सर्किट को अभी हम लोगों ने कनेक्ट कर रखा है एक बैटरी से, और यहाँ पे एक स्विच है जो कि है अभी स्विच हमारा ये, अ, ओपन है। अगर मैं इसको जैसे ही क्लोज करता हूँ तो इंस्टेंटली बहुत ज़्यादा करंट इसके अंदर जनरेट हो सकता है। पर इतनी जल्दी इतना सारा करंट जनरेट होता कैसे है अगर इलेक्ट्रॉन्स बहुत स्लोली मूव कर रहे हैं। बेसिकली क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ पे बैठा है तो इसको यहाँ से अगर वन मीटर वायर भी होगा ना तो उसके लिए भी उसे हो सकता है वन थाउजेंड सेकेंड्स तक लग जाए। तो इतनी देर लगा रहा है अगर एक इलेक्ट्रॉन यहाँ तक पहुँचने में, तो हमें इतनी जल्दी इतना सारा करंट देखने को मिलता कैसे है, ठीक है। तो इसका सबसे पहला रीज़न है इलेक्ट्रिक फील्ड। जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं, यहाँ वोल्टेज जनरेट होती है, तो वोल्टेज की कॉरस्पॉन्डिंग इलेक्ट्रिक फील्ड इंस्टेंटली जनरेट हो जाती है। एक वोल्ट, एक इलेक्ट्रिक फील्ड को जनरेट होने में स्पीड ऑफ लाइट की स्पीड होती है, यानी कि ये हमारे लिए या इस सर्किट के लिए ऑलमोस्ट इंस्टेंटली जनरेट हो जाता है, ठीक है। इंस्टेंटली गेट्स जनरेटेड, ठीक है, ब्रैकेट में by the speed of light, ठीक है, लाइट की स्पीड से ये, अ, जनरेट हो जाता है। तो ये थी पहली चीज़। अब सेकेंडली हम लोगों को देखना है कि इलेक्ट ये बहुत तेज जनरेट हो गया, तो चलो ठीक है, इससे होता क्या है। देखो अगर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स होंगे कुछ ना कुछ, तो वो भी तो इसके कारण मूव करने लगेंगे। ज़रूरी नहीं है कि इसी इलेक्ट्रॉन को यहाँ तक पहुँचना है तभी करंट मुझे देखने को मिलेगा। इंस्टेंटली सारे के सारे इलेक्ट्रॉन पूरे वायर में मूव करने लगेंगे, ठीक है, हर पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन जो है वो अपनी अपनी जगह पे मूव करने लगेगा, तो करंट तो प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो ही गया ना। तो यहाँ से लेके यहाँ तक बहुत इंस्टेंटली हो सकता है कोई बिल्कुल ही एक माइक्रोमीटर की दूरी पे रखा हो तो वो पहुँच जाएगा ना बहुत ही कम टाइम में, ठीक है। इसका मतलब इसे ऑलमोस्ट इंस्टेंटली करंट फील होना स्टार्ट हो जाएगा, ओके। और इसका मेन रीज़न ये है कि यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये बहुत जल्दी सेटअप हो जाती है और इसके कारण बहुत जल्दी करंट देखने को मिलता है। अब सेकंड पॉइंट की काफ़ी बड़ा करंट, लार्ज करंट जो होते हैं वो भी जनरेट हो जाते हैं। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है एन की वैल्यू। एन क्या होता है?
Number of free electrons per unit volume, यानी कि पर मीटर क्यूब में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। और ये वैल्यू काफ़ी लार्ज होती है। बेसिकली ये ten to the power twenty eight electrons पर मीटर क्यूब जितनी लार्ज होती है, जो कि बहुत बड़ी वैल्यू है, ठीक है। तो अगर इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स वन मीटर क्यूब में प्रेजेंट है, यानी कि ऑलमोस्ट हर जगह अबंडेंस है इलेक्ट्रॉन्स की, ओके, तो जैसे भी जितनी ज़्यादा वोल्टेज जनरेट करोगे उतना ही ज़्यादा पावरफुल ये कर, ये जनरेट होगा और उतनी ही ज़्यादा करंट मुझे देखने को मिलेगा। तो मैं इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, मतलब मैं बेसिकली बहुत बड़े-बड़े करंट जनरेट कर सकता हूँ इंस्टेंटली, बस उसके लिए मुझे उतना ही पावरफुल बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी, सिंपल, ठीक है। तो इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है कि हमारे इलेक्ट्रॉन्स कितने स्लो मूव कर रहे हैं, तब भी बहुत जल्दी और बहुत सारा करंट बन सकता है। ओके, तो आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।